फास्टलेन प्रीमियम लाइव इवेंट में जे उसो की धमाकेदार परफॉर्मेंस से डब्ल्यू डब्ल्यू ई है बहुत खुश। आने वाले समय में होगी रिया रिप्ली और जे उसो के बीच प्रेम कहानी की शुरुआत। दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू ई में जे उसो ने ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन से अलग होने के बाद काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दिया, बहुत अच्छा काम किया। फैंस उन्हें अब अपनी अलग शुरुआत करते हुए देखकर बहुत खुश हैं। हाल ही में रोमन रेंस के भाई ने फास्टलेन प्रीमियम लाइव इवेंट में कोडी रोड्स के साथ मिलकर अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप भी जीत ली। अब खबरें सामने आ रही है कि मैनेजमेंट जे के काम से बहुत खुश है और जो डब्ल्यू डब्ल्यू के ऑफिशियल्स हैं, उन्हें जे का काम बहुत पसंद आ रहा है। फाइटफुल सिलेक्ट की लेटेस्ट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जे उसो से डब्ल्यू डब्ल्यू को काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें थी और अब वो पहले से भी अच्छा और बेहतर काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं। फाइटफुल ने यह भी बताया कि डब्ल्यू डब्ल्यू सोर्स द्वारा उन्हें जानकारी मिली कि जे उसो की मर्चेंडाइज सेल्स लाइव इवेंट्स के दौरान शानदार तरीके से बिक रही हैं। वो the blood line की स्टोरी लाइन से अलग होने के बाद डब्ल्यू डब्ल्यू की उम्मीदों पर खरे उतरे हैं। जे उसो को लगातार अच्छा रिएक्शन मिल रहा है। डब्ल्यू डब्ल्यू अमूमन उन स्टार्स को ही आगे बढ़ाना चाहती है जिन्हें फैंस से अच्छा रिएक्शन मिल रहा हो और वो मर्चेंडाइज सेल्स में भी फायदा करा रहे हों। जे उसो का फास्टलेन 2023 में कोडी रोड्स के साथ मिलकर undisputed W W E tag team champion बनना इस बात का संकेत है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई द्वारा उन्हें आगे भी बड़ा पुश मिलेगा और आने वाले समय में उनकी रिया रिप्ली के साथ जो स्टोरी लाइन है वो आगे बढ़ती हुई दिखाई देगी, जहां पॉसिबल है कि जे उसो जजमेंट डे के टूटने का कारण भी बने और रिया रिप्ली के साथ एक प्रेम कहानी में आते हुए दिखाई दे। Believe in God and thanks for watching.